जय माता दी दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है दीप्ति और आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कलश पर नारियल को, हमारे श्रीफल को हमें कैसे रखना चाहिए, किस दिशा में रखना चाहिए और सीधा कौन सा होता है और उल्टे साइड कौन सी होती है। तो आज मैं पूरी जानकारी आपको देने वाली हूँ इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। बहुत ही छोटे से वीडियो में मैंने सभी जानकारी आपको दी है इस नारियल के बारे में। जैसे आपको पता है कि श्रीफल यानी नारियल की पूजा लक्ष्मी जी के लिए हमें मनाने के लिए, उनकी पूजा आराधना करने के लिए इस महीने करनी होती है। तो बहुत सारे मेरे पास ऐसे कमेंट आ रहे थे कि सीधा नारियल कौन सा होता है और कैसे हमें कलश के ऊपर नारियल को रखना चाहिए। तो सबसे पहले ये नारियल है हमारा, ये आप देख सकते हैं, ये श्रीफल है जो कि पूजा में हमें हमेशा यूज़ होता है, हमेशा हमें इसको रखनी पड़ती है। और ये बहुत ही अधिक जानकारी होती है ऐसी कि जो बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं कि नारियल को हमें कैसे रखना चाहिए। सबसे पहले तो एक ये नुकीला भाग होता है यहाँ ऊपर और एक यहाँ नीचे होता है ये वाला भाग। तो आपको मैं सही तरीका बताती हूँ, जहाँ पर आपको ये जो तीन छेद दिखते हैं, तीन काले काले निशान दिखते हैं, वो हिस्सा आपका ऊपर होता है। बस इतनी बात आपको याद रखनी है, क्योंकि जो ये नुकीला पार्ट होता है ये नीचे का पार्ट होता है और जो ये ऊपर का जो पार्ट होता है वो हमारा किसी तने के साथ लटका हुआ होता है। और ये जो तीन छेद होते हैं, अगर आपको ये तीन छेद ना दिखें तो आप इसकी जो आ, होती हैं बालें, वो नारियल की वो शाखाएं टाइप की, तो उनको निकाल कर आप देख सकते हैं कि तीन छेद कहाँ हैं और वो तीन छेद आपके मुंह के सामने होना चाहिए। जब आप पूजा करते हैं ये तीन छेद आपके सामने होना चाहिए। आपको मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर समझा रही हूँ कि कलश के ऊपर आपको कैसे रखना है। बस मैं ये समझाने के लिए यहाँ खाली कलश पे आपको बता रही हूँ। कभी भी कलश को, लोटे को खाली ना रखें, इसमें पानी, जल, अक्षत, श्री और थोड़े से चावल और थोड़े से एक दो रुपए के सिक्के हमेशा रखें कलश के अंदर और फिर आप श्रीफल रखें। तो आपको ये दो मैं नारियल दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको रखना है। ये जो मोटा वाला हिस्सा होता है, नुकीला वाला हिस्सा नीचे रहेगा और ये मोटा वाला हिस्सा जिसमें ये तीन छेद होते हैं ये आपके सामने रहेंगे। ये इस तरीके से आपको हमेशा अपने कलश को रखना चाहिए। बहुत छोटी सी जानकारी है, पर बहुत सारे लोग गलत तरीके से कलश रखते हैं और उनके विपरीत जो परिणाम होते हैं वो भोगने पड़ते हैं। इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।